हलो दोस्तो स्वागत आप सभी का हमारी इस YouTube चैनल में तो दोस्तो आज किस वीडियो में यहाँ पर जानेंगे Tick Master Application के बारे में यह application क्या है आप इसे कैसे यूज कर सकते हैं तो दोस्तो इसे के बारे में यहाँ पर जानने वाले हैं तो चलिए यहाँ पर इस application को यूज करने के लिए करते हैं open तो simply open वाले option पर type करते हैं तो आपको next कुछ इस तरह से interface देखने को मिल जाता है आप देख सकते हैं Tick Master लिखा हुआ है और आप नीचे देख सकते हैं Start का option इस पर आपको type कर देना होगा तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा यहाँ पर start हो रहा है आपको थोड़ा देर बेट कर लेना होगा तो आपको इस परकार से देखने को मिल जाता है आपको करना होगा तो simply आपको इस परकार से देखने को मिलता है आपको यहाँ पर BPN connect कर लेना होगा तो simply माल बेजलाग कर देते हैं तो आप देख सकते हैं हमारा जो BPN यहाँ पर connecting हो रहा है आपको थोड़ा दीर यहां पर beat Effort कर लेना होगा तो हम यहां पर beat ह erhalten है तो आपको next कुछ तरह से देखने को मिल जाता है Time आपको देखने को मिल जाता है और यहां पर हमारा VPN जो है connect भी हो चुका है और आप देख सकते smart connect इस पर हम Type कर देते हैं तो आपको इस परकार से देखने को मिल जाता, आप यहाँ पर Canada का server दे सकते है, America दे सकते है, England दे सकते है, Japan दे सकते हैं, Australia दे सकते हैं, इस परकार से आपको देखने को मिल जाता, आप किसी भी server पर type करके आसाने से connect कर सकते हैं, तो simply England select कर लेते हैं, उस पर type करेंगे तो आप आपको एड़ देखने को मिलता एड़ को देखते हैं देखके क्लोज कर देते हैं तो आप यहां पर दे सकते हैं हमारा जो सर्वर यहां पर कनेक्ट हो चुका है आप कुछ इसी तरह से यहां पर सर्वर को कनेक्ट कर सकते हैं और आप यहां पर दे सकते हैं और आपको यहां प करते हैं तो आप देखने को मिल जाता है तो आप कुछ प्रकार से देखने को मिल जाता है तो आप कुछ इसी तरह से यहां पर कुछ इसी तरह से कर सकते हैं